नमस्कार दोस्तों, आज मैं बताऊंगी इस ब्लाउज में डबल पट्टी लगाना या घूम पट्टी इसको कहिए, सो मैं लगाना इस ब्लाउज में सिखाऊंगी। तो ये हमने पट्टी को काट लिए डबल। यहाँ पे देखिए टक्स भी हमने चार लगा रखी हो आगे वाली पार्ट में ब्लाउज का। और हम यहाँ पे ये जो मार्जिन का कपड़ा है यहाँ पे हम निशान लगा दिए। ये नीचे वाला है सो मार्जिन के कपड़ा है, यहाँ से हम इस पर सिलाई लगा दूंगी, सिलाई लगा दूंगी। उसके बाद एक पल्ला को नीचे की तरफ इस तरह से फोल्ड कर देंगे। उसके बाद इसके ऊपर एक सिलाई लगा देंगे। वीडियो आप पूरा देखिएगा ताकि आप, आप समझ पाइएगा और सीख पाइएगा। अब हम इस पर सिलाई लगा दिए। अब हम ये ब्लाउज का ऊपर वाली पार्ट लिए और यहाँ पे देखिए सेट कैसे करेंगे, इसको एकदम बराबर से मिला के रख लेंगे। यहाँ पे दोनों मुंह को एकदम बराबर से पकड़ लेंगे। उसके बाद थोड़ा बहुत आगे पीछे नहीं, एकदम बराबर से पकड़ लेंगे। उसके बाद इस तरह से इसको टर्न कर दिए। उसके बाद देखिए ऊपर से इसको हल्का हल्का गोलाई में करते हुए कपड़ा को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे ऊपर वाली पार्ट को। और ये जो इधर इधर जो ये वाली जो दो पट्टी को तुम पहले से संभाल रखे हैं, दो कपड़ा को नीचे और एक तीसरा जो कपड़ा गया उसके ऊपर, इसको तीनों को एक बराबर करके यहाँ पे इसको सिलाई डालेंगे। तो पहले हम थोड़ा सा टाका लगा दिए, उसके बाद पहले कपड़ा को सीधा करके तीनों को एक बराबर करके उसके बाद सिलाई लगाएंगे। और ध्यान रहे बीच वाले कपड़ा इसमें नहीं पकड़ा के सिलाई, उसको एकदम साइड करके सिलना है। तो ये हम तीनों को एक बराबर करके इस पे सिलाई लगा रही हूँ। बीच वाले कपड़ा को संभालते हुए ध्यान में रखते हुए सिलाई लगाए। अब देखिए हम यहाँ पे सिलाई लगा दिए। अब इसको यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता से इसको खींच के बाहर की तरफ निकाल देंगे। निकालने के बाद इसको देखिए थोड़ा बहुत कपड़ा टूट जाती तो इसको यहाँ पे नाखून से प्रेस करके सीधा कर ले। देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग से यहाँ लग गया और सिलाई भी नहीं दिख रहा है डबल पट्टी, और मज काफ़ी ये belt blouse मजबूत भी होती है। अब हम दूसरा तरीका बताती हूँ। यहाँ पे यदि तीनों ज्वाइंट आपको एक बार में नहीं संभलता है तो फिर हम यहाँ पे आपको दिखाती हूँ दूसरा तरीका। तो पहले हम ये दोनों कपड़ा को पकड़ के, एक पट्टी को और ये ब्लाउज का ऊपर वाले पार्ट को पकड़ के सिल दे सिल दिए। अब बचा एक पार्ट, तो यहाँ पे इस तरह से फिर फोल्ड कर देंगे इसको। और उसके बाद फिर जो एक पार्ट जो ये वाली जो बचा इसको उसी सिलाई के ऊपर जो हमने सिलाई पहले किया था उसी सिलाई के ऊपर इसको डाल के और अंदर का कपड़ा को संभालते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे।
तो ये दोनों आपको जो समझ में आया उस तरीका से बनाइए, दोनों अच्छी है। हमने तो संभाल लिया था तीनों, और आपका मैंने दोनों बता दी, जो आपको अच्छा लगे वो आप उस तरीका से आप बनाइए। उम्मीद करती हूँ आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा।